हरिः ॐ श्रीगुरुभ्यो नमः। हरिः ॐ। इत्यार्षे श्रीमद् रामायणे वाल्मीकीये आदिकाव्ये बालकाण्डे दशमः सर्गः। राजा दशरथ के वचन सुनने के पश्चात और उनकी आज्ञा से सुमंत्र ने ऐसा कहा, हे राजन, रोमपाद के मंत्रियों ने ऋष्यशृंग को किस प्रकार से और किस उपाय से बुलाया वह मैं बता रहा हूँ। आप मंत्रियों के साथ श्रद्धा से मेरी बात सुनिए। राजा रोमपाद और उनके मंत्रियों को संबोधित करते हुए पुरोहितों ने कहा, महाराज, हम लोगों ने एक उपाय सोचा है जिससे ना कोई विघ्न या बाधा की संभावना है। ऋष्यशृंग क्योंकि सदा वन में रहते हैं और वह तप एवं स्वाध्याय करते हैं, उनको स्त्रियों के बारे में कुछ भी विषय या सुख का ज्ञान नहीं है। इंद्रियों को सुख देने वाले एवं चित्त को मनोवांछित विषयों का प्रलोभन देकर हम ऋष्यशृंग को अपने नगर में लेकर आएंगे, इसलिए आप शीघ्र प्रयत्न कीजिए। गणिका जो कि राजा के राज्य में वेश्याएं थी, उनको आभूषण से विभूषित करके भांति भांति के उपायों से ऋष्यशृंग को लुभाकर वह नगर में लेकर आएंगे। इस वजह से इन्हें सत्कार पूर्वक भेजना चाहिए।